को टियो बट एक सिंग कहाने सादत हसन मंटो दे लिकलीtar एक हानी इलेक्टि पिजबी दे सेलेबस तिवेच संसारदिया परिसित कहानिया देविच दर्ज है ते एस पुस्तक देविच शामल एक कहानी अनवाहदत कीती गही है ते इस कहाणी दा जिड़ा सारा प्लॉट है ओ देश वांड देना जुड़दा है इस तो पहला के मैं इस कहाणी दी जानकारी दमवा हरफ पंजाबी चैनल ना जुड़े वध्यार्थी दर्शका दा स्वागत कर दें हो या मैं उनानों गुजारिश करेंगी इस चैनल नुँ सब्सक्राइब करो ते वीडियो नुँ लाइक शेर जुरूर करो और स्वंदत वध्यार्थी आनल जुरूर सांजा करो सादध हसन मंटो पाकस्तानी नाटक कार लेख खन जुलुद्याना विच पैदा हो इसन ब्रेटिश पार्थ दे समेच ए मोख तोर ते उर्दूज लेख रेशन उननाने अंग्रेजी साहेद दे था सवेच लगू कहाणियां दे लागपक बाई संग रहे एक नावल रेडियो नाटका दियां पांज लडियां ते लेखां दे ते इन संग रहे नीजी स्कैच दे दो संग रहे ते वड़ियां छोटियां कहाणियां लिखियां ते आज भी लेख का ते इलोज का द्वारा इनननु परसांद कीता जानदा है ज्यादा तर जडियां ओनाद तियां रेचनावा हन वागवाग विश्याणाल जिथ दियां हन जिमें वानडबारे विशे मनुक्षी जीवन बारे समाजक वर्जत विशे फिरकुहिंसा ते होर विशे मंटों ने बन्यादी तोरते समाई दी कठोर अते नंगी स्चाईन हो वास देती है जिस बारे किसे ने गाल करन दा उदम नहीं कीता ओपारत दी वांडदा व्रोधी है मतलब वो देश वांडदा व्रोधी लेखक है उन्हें 14 सी के देश वंड़े जान दे जितो तक टोबा टेक सिंग कहानी दासबाद है टोबा टेक सिंग कहानी दे विच मोख तौरते जड़े पातर है मैं उन्हा बारे जान कर देवांगी टोबा टेक सिंग मोख पातर टिड़ा के एक मुसल्मान पागल पातर है टोबा टेक सिंग एक सिख पातर बिशन सिंग है उसनों टोबा टेक सिंग दिनानालवी इस कहानी चे लोका ने जाने है बिशन सिंग उसना नाम है एक मुसल्मान पागल पातर है, एक रेडियो एंजिनियर पागल पातर है, एक लहौर दा हिंदू नौजवान वकील पागल पातर है, दो एंगलो इंडियन पागल पातर हैं, ते इस तरह छोटे मोटे छोटे होर दो तिन महान पातर, जिमें चन्योट दा एक मोटे मुसल्मान पागल जाँ फिर एंगलो इंडियन पागला दी गाल की तिया समय देवेच विशेश तोरते हाद लग लग पागला देश थे थी बारे थोड़ा थोड़ा दसांगी कि एसक जड़ा एवाली कहाणी है उसते वेच जड़े पात्तरानू दस्या गया है उन्हा दी मनोवस्था बहुत विशेटर के संदिया क्योंकि वेच नी जाना जांदे जादी तो बाद जाँ पाकस्तान वाले जड़े हानों पाकस्तान नी जाना जांदे कहाणी दा थोड़ी ब्रीफ संब्री टोबा टेक सेंग जड़िया उर्दू दी कहाणी है जड़ी उन्ही सो पचबंजा शपी ए मंटो दी शाकार रचना है उनी सो पिज़ ताली विच पारती वांडों को साल बाद पारत ते पाकस्तान दिया सरकारा ने एक दुझे दे हिंदू सेख ते मुसल्मान पागलां दी अदला बदली करन बारे समझोता कीता लहुर दे पागल खाने विच बिशन सिंग नाम दा एक सेख पागल सी जो टोबा टेक सिंग नाम के शैर दा निवासी सी उसनू पुलिस ते दस्ते दे नाल पारत तरवाना कर देता गया लेकिन जदो उसनू पता चल लिया के टोबा टेक सिंग पारत विच नहीं है सगोवांड तो बाद पाकस्तान वाल रह गया है ता उसने सिरहाद पाद जान तो इनकार कर दिता ते कहाणी दे अंत वेच बिशन सिंग दोना देशां दे वेच दी सिरहाद दे नो मैंस लेंड दे मर जन्दा है ते कहाणी ये थे खतम हो जन्दी है क्योंकि एक आणी बहुत ज्यादा इस तरह कहाणी नियां कहाण ये उत्राजडा हो जन्दे हैं एक कहाणी बाग रखक्त पात्रां दिया मनोवस्थानर जूड़ी हो ये कहानी दे रामपच दस्या गया है कि देश वांड तो बाद पागलां दी वांड जहां जड़े इखलाकी कैदी सी जिनना दा मानसक्तवाजन नहीं सी उनना नुवी वंड़न दी गाल जली ता हिंदूस्तान दे पागल खानेया जड़े मुसल्मान पागल सी उननुपाकस्तान पे जिनबरे सोचा गया पाकस्तान दे पागल खानेया जड़े हिंदूस्तान पे जन्दी गाल कीती ते जदो इस बारे चर्चा चली ता उस्ते वेच वाकवाक पागलां दाक दार दस्या गया है कि बारा मर्यां दा एक पातर है जड़ा हर रोज जड़े बड़ा आर्मक त समयदा है कि हिंदोस्तान एक जई था है जित्थे उस्तरे बन देहन एस तरह एक सेख पागल एक होर सेख पागल पुछता है कि सानु हिंदोस्तान की ओपे जा जा रहा है सांता उत्व दी पोली नियोंदी ते दुझा केंदा हिंदोस्तान दी बोली योंदी या हिंदोस्तान बड़े शतानी ते आकड़ आकड़ फिर देहन एक पागल ना हो दिया एक दिन पाकस्तान जिन्दाबाद दाई नी जोर दी नारा लोंदा के फर्श उते ते लिख के डिख पेंदा है ते भी होश हो जन्दा है इस तो बाद दो पागल जेड़े के उस वेले थोड़ा बहुत सैंस वाले सान जादा प्रशानी ने सी पर उन्दानों वे नी सी समझ आरी के देश क्यों वंड़ा गया है उन्दानों केवल ना पता सी के एक आदमी मुहम्मद अली जना है जिसनों काइद आजम के इंदिहन उन्ना ने मुसलमाना वास्ते एक वखरा मुल्क बनाया है जेस इस तरह एक पागल है पागल जड़ा है हिंदोस्तान ते पाकस्तान ते पाकस्तान ते पाकस्तान ते हिंदोस्तान ते चकर्च इन्ना फस्या की चाड़ू देन दया एक दिन रोकते चाड़ गया ते कहन लगा क्यों थले नी उत्तरेगा ना पाकस्तान जाएगा ना हिंदो एक होर पागल जड़ा के MSC पास रेडियो इंजीनियर सी, मुसल्मान सी, दूजे पागला तो बिलकुल वक्रा सी, सारा दिन चोपचाप टैल दा रहिंदा, ते ओ भी इस वांड दे रोद विच सी, ते ओ कदे कदे अपने कपडे उतार के नांग तणंगा हो के बाग विच त मैंबर रह चुके चुक्या सी, ओ पंद्रा सोलावार देंट ना उन्दा सी, पर जदों तो देश वांड दा एलान हो गया, उन्ने नौणा मी छाड़ देता सी, ते ओ आपने आपनू काईदे आजम महम्मद अली जना केंदा, ते ओनू वेह के एक सेख पागल अपने आपन कामरे सेर्वेच रहें दी सी, ते उसनों बड़ा दोख सीगा कि ओवी होना अपना देश, उन्नों ना बदलना पवे, उन्नों आगदा सी हो दी महबूबा हिंदूस्तानी बढ़ंगी है, ते ओ पाकस्तानी है, ते उसनों वी इस गालदा बुरा लाग रहा सी, ते उस वकी कि ओन दे अगया, गरेड़ पारत चाटके जान, उन्ना लो पता लगला कि इस था लगण लगए होनों ना दी कदर कात जाएगी होनोंक। पाकस्तान दे विच है ते टोबाट एक सिंग बिशन सिंग एक जगादा ना है जेडी के उस वेले ही पाकस्तान दे विच है ते टोबाट एक सिंग बिशन सिंग दा पेंट सी जिसे वो बहुत साल पहला रेना सी क्योंकि जेडे पागल खाने दे प्राने नाुंकर सियों जान दे सी के टोबा ठेक सेंग वेच बिशन सेंग दी काफी जमीन है ते चंगा खांदा पींदा जिमीदार सी ते चानक दमाग हेल गया ते उस ते रिष्टेदारों नूँ लोहे दे मोटे-मोटे संग नाल बान के लिया आए ते पागल खाने चे दाखल करा देता ते एथे रेंदिया रेंदिया बिशन सेंग नूँ एक वार मुलाकात ली उनू कोई ना कोई मेलना उन्दा सोखसान दा पता कर दे ते जदों तो पाकस्तान हिंदोस्तान दी गड़पड शुरू हो यसी उदे रिष्टेदाराने आउना जाना बांद कार देता सी उस ता ना बिशन सेंग निए पर होण सारी उसनों टोबा टेक सिंग नू बहुत याद कर दा सी उन्हों नों इसी पता लगदा कि ये देन में ना केड़ा या ते ऐ आपने आपची मस्तरें दा सारा देन का दिकरी आपने वालानू ते इला के कंगी करदा ते जदों नों मेलना पलीक सब्सक्राइबरे पॉछ निन दोस्त पागल नों पॉछ दा कि टोबा टेक सिंग दा कि इंदा मैं अजे हुकम नहीं दिपता कि आप आपकी उसनों कोई जवाब नहीं देना इस तरह विचार बोटां दे तो बाद टोबा टेक सिंग दा एक मुसलमान दोस्त एक दन उसनों मिलन आया फजल दीन ते फजल दीन नो उसने पुछा के टोबा टेक सिंग किती है ते फजल दीन ने जवाब दिता के टोबा टेक सिंग जड़ा है उहो पाकस्तान दे वेच रह गया है। विशन सिंग है वी बड़ बड़ाउंदा होया उत्य पहुंच गया और उसनों उस बहुत बॉग इंती पागलां दिस बटवारे दिहाक वेच नहीं सी इस करके उन्हों समझ नहीं आ रहा सी कि उन्हों अपनी जगातों पोट के क्यों सुट्टिया जा रहा है वो जित्थी हा निकद लगा ते उसने पुच्छा टोबा टेक सींग के थे हैं पाक स्टानंवीच हिंदोस्तान वेच सबंदत आपसर ने हास के क्या Pकीस तड़ लेशन सिंघ अिभे पास से अठी गया तै दौड के पाकस्तानी साथिया गया हुंछ waiver थे पाक œआत कर देन थे ता कर थ पाकिस्तान इस ता कुछ भी समझनी लगदी सी ते सारा देन बाकी कैदियां दी बटांदरा हुंदा रहा ते वो जड़ा टोबा टेक सिंग सी अपनिया सुझियां हुई यह लगता ते खड़ा रहा व बड़े सालना तो सुथा नी सी क्या जन्दा के 15 साल तो उसनों चंगी आदमी जो पंदरा वर्यां तक देन रात अपनिया टंगा उते खड़ा रहा सी मूदे मूँ डिगा सी ओधर कंडालियां तारा ते पिछे इंदोस्तान सी एदर एहो जीयां तारा ते पिछे पाकस्तान विचकार जमीन दे टुकडे दे उते टोबा टेक सिंग पाव बिशंट सिंग मर्या प्यासी कैदा पाव के कलेख कंसार बिशंट सिंग लाह और शरन दे पागला चुएक है ओक हानी दैक मोख पातर है बजूरग पातर है जो पंदरा साल पहला पागल हो कि पागल खार ने आया सी तोबा टेक सिंग उसका जद्धी शैर है जित्थी उसनी जमीन जायदा सी बाद वेच प्रवाद में सारी एंगला कार चुकी है ते कहानी इस तो बाद कहानी विशंट सिंग ते कुछ होर पागलान दा भी जिकर आया है यह भी एस सिंगाल कार लई है ते टोबा टेक सिंग कहानी वांड ते कव्यांग है एदर सौंदी है कि में वांड बेले पार्त ते पाकस्तान दोवां देशां दी राजनीत कपर नारी आम लोकानू ता रम्दे ना ते अपना जद्धी स्था दूज्जा पॉइंट है कि पार्त ते पाकस्तान दोवां देशां दे उच्चद कारियां दा फैसला के गैर मुसल्मान हिंदू ते से एक पार्त चले जान लोकानू ता रम्दे दार्ते बंड़ा गया ते उन्हादी मर्जी दे वरोद दोना दे पुर्खें देका स्वीज दसी है तेवी कि दस्या क्या कि वांड़ तो पहला लोक ता रमते सब्या चार्दी प्रवा कीते बिना एक दूजे नर्साजर इंदे सन पर जदों एक वार सी मामा खिच्चियां जान दी हैं ते सब कुछ खतम हो जानता है ते नफरत बाद जान दी है कहारी बहुत य थार ठक ते वांड़ दे पावनात मक सदमे न दर्साूं दी है अमरसर दी है कुड़ी नहीं लेकि हिंदू कील पागल हो जान दा है जदों अमरसर पारत रतल है तो दोफ़ी पाव न दन्रव करता है जदो उसनों पता लगदा कि इस देश वे चोस्ठा प्यारा रेंदा उसनों खूशी नहीं दी क्योंकि अपना जद्धी का अच्छडन दी त्यार नी एस तरह लेखकेने भी दस्या कि वांट में लखा लोका लित बाई दिया समस्यामा पैदा कीतिया जिनना चो कोज उजड गे ते कोज नू उजाड़या गया कैशर नार्थी कैम्प तार्मक पचान दे दारते बनाए गए ते हिंसा भी होई हिंदू हिंदूस्तान अते मुसल्मान पाकस्तान वल पजजन लगे एस चात्रा विच बहुत सारे मारे गे वांड़ दी हिंसक प्रकीटी ने पारत ते पाकस्तान विचका दुश्मनी ये ते शाकदा महौल पैदा कीता जो ना दे होन तक दे सबंदान वो गाड़ दा चला आ रहा है वांड़ दा प्रबाव आज वी अदुनिक समेच मनुखा दिया ता आर्मक पछाना दे दार ते दुश्मनी बनिया है कहाणी दी सैटिंग मोख तोरते लोर विच एक पागल खाने दे अंदर पाप कहाणी एक पागल खाने दे अंदर वापर दी है इस तरह इस खाणी चे बिशन सेंग नू टोबा टेक सेंग किया गया कि को टोबा टेक सेंग उसता पेंड या तोर्ट पेंड चाड़ के दुझे देश नहीं जाना जमदा ते उसता दुखा ते आ के नातां पारत गया ना पाकस्तान वचकारली जगाते मार्या गया केन दा पाव के आम इंसान नू ना ता पाकस्तान चाहिदा ना पारत उसनू रहनली जमीन चाहिदी सी पर जदो इस तरह देश खोए गये दोए पासे दान मुखता दा जो नाश होया उसनू लेख तेने बहुत ही पावकता नाल बड़े वदिया टांग नाले सें कहानी दे तोन सेमेट जए वचाहिता झाले सेषाविगा झाले सेषाविए और बेखिए तो वेडिए्दित जाये लावकता उनले साने पन्याधिद्दितिति वेखिए